सब्सक्राइब कीजिए the_perfect_classes channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
the_perfect_classes में आप सभी का स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की worksheet नंबर 32 डिस्कस करें बच्चों। class7 की worksheet है, सब्जेक्ट है सोशल साइंस, 8 फरवरी 2021 की worksheet है। टॉपिक है devotional paths to the divine. आप स्टार्ट करते हैं बच्चों worksheet. Dear students, we have studied in class 6 that history is not studying the history of kings or queens, but the common man, monuments, literature, etc. also form part of history. प्यारे विद्यार्थियों, कक्षा छठी में हमने पढ़ा था कि इतिहास सिर्फ राजा रानियों की कहानियों का अध्ययन ही नहीं, बल्कि इतिहास में आम लोगों की स्मारकों और साहित्य के इतिहास को भी पढ़ते हैं। We will study a particular period of history of Hindi literature, Bhakti Kal, devotional period, through various worksheet on this chapter. आज हम जिस अध्याय को पढ़ना शुरू करने वाले हैं वह है इतिहास में भक्ति काल के नाम से जाना जाता है। ठीक है। We will try to find out how the lives of saints, writer, philosopher, women and different section of society during this period. What was their thoughts on different ways of life and philosophy. अब हम ये पता लगाने की कोशिश करेंगे कि इस समय के संतों, लेखकों, नारियों, विभिन्न जाति धर्मों को लोगों का जीवन कैसा था, विभिन्न दर्शन व जीवन पद्धति के विषय में भी उनका क्या नजरिया था। ओके, अब आगे देखते हैं। The seventh to ninth century saw the emergence of new religious movements led by the uh, Nayanars, saint devoted to Shiva, and Alvars, saints devoted to Vishnu. सातवीं से नौ, नौवीं शताब्दी के बीच कुछ नए धार्मिक आंदोलनों का प्रादुर्भाव हुआ। इन आंदोलनों का नेतृत्व नयनारों, शैव संतों और अलवारों, वैष्णव संतों ने किया। ठीक है, अब देखिए, they preached ardent love of Shiva और Vishnu as the path to salvation. ये शिव एवं विष्णु के प्रति सच्चे प्रेम को मुक्ति का मार्ग बताते थे। They draw upon the ideals of love and heroism as found in the Sangam literature. Uh, the earliest example of Tamil literature composed during the early centuries of the Common Era and blended them with the values of Bhakti. उन्होंने संगम साहित्य, तमिल साहित्य का जो प्राचीनतम उदाहरण है और सामान्य सन यानी ईस्वी की प्रारंभिक शताब्दियों में रहित रहित में समाहित प्यार और शूरवीरताओं के आदर्शों को अपना कर भक्ति के मूल्य में उनका समावेश किया। Nayanars and Alvars went from place to place composing exquisite poems in praise of the deities enshrined in the village they visited and set them to music. There is a famous saying about bhakti related to its coming from south to north. Nayanar और अलवार घुमक्कड़ साधु संत थे। वे जिस किसी गांव या स्थान पर जाते थे वहाँ के स्थानीय देवी देवताओं की प्रशंसा में सुंदर कविताएं रचकर उन्हें संगीतबद्ध करते थे। और भक्ति साहित्य के उत्तर से दक्षिण आने के संदर्भ में एक प्रसिद्ध कहावत कही जाती थी, वो हम देखेंगे। Bhakti was born in the southern India and it was brought to north by Ramanand. भक्ति जो है उसका उदय दक्षिण भारत में हुआ है और उसे रामानंद उत्तर भारत लेकर आए। अब यहाँ पर नैनार्स के बारे में बताया हुआ है। These sons were devoted to Shiva. There were 63 Nayanars. ये भगवान शिव के उपासक थे। इनकी संख्या कितनी थी? तिरसठ थी, 63। अलवार्स के बारे में पढ़ेंगे। These sons were devoted to Vishnu. There were 12 Alvars. Vishnu के उपासक थे ये भगवान विष्णु के जो अलवार्स थे, और ये कितने थे संख्या में? 12 थे। एक्टिविटी है study the composition of Manikka Sagar given in the textbook Our Past Second and state how has the poet describe his relationship with the deity. जो आपकी बुक है उसमें हमारा अतीत सेकंड में दी गई मणिक्व सागर की रचना का अध्ययन करना है आपको और बताना है कि कवि ने भगवान के साथ अपने संबंध कैसे बताया, उसका कैसे वर्णन किया है। अब यहाँ पर क्वेश्चन है बच्चों, स्टेट वेदर ट्रू और फॉल्स। फर्स्ट है Bhakti was started in the southern India. भक्ति का उदय दक्षिण भारत में हुआ, ट्रू सही है तो आप ट्रू लिख देंगे। सेकंड है देयर वर ट्वेल्व नैनार्स, नैनार्स की संख्या बारह है तो ये फॉल्स है, गलत है ये वाला, क्योंकि उनकी संख्या थी सिक्सटी थ्री। यहाँ पर है Alvars were devoted of Vishnu, Alvar जो थे भगवान विष्णु के भक्त थे, ये बात बिल्कुल ठीक है, ट्रू। तो बस इसमें ट्रू फॉल्स ही थे और आप ये पढ़कर भगवान से इनका संबंध बता देना कैसे बताया था। तो आपकी worksheet सॉल्व हो गई स्टूडेंट्स। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.